मातृभूमि की जय, अंबे मात की जय। आज जितनी गति से समाज आगे बढ़ रहा है, व्यापार आगे बढ़ रहा है, रोजगार आगे बढ़ रहे हैं और हर व्यक्ति कहीं ना कहीं किसी के ऊपर निर्भर है। लेकिन निर्भरता का तात्पर्य क्या है? निर्भरता का मतलब एक से दूसरे को दबाना, जो बड़ा है वो छोटों को दबाए। क्या हम ये जो दौर चल पड़ा है जिसमें हर कार्यालय में, घर में, दफ्तरों में, हर जगह पर कोई न कोई कर्मचारी किसी न किसी रूप में हमारे यहाँ काम करता है या हम उसके यहाँ काम करते हैं। इसका तात्पर्य क्या हुआ? इसका मतलब क्या है? हमारा फ्रस्ट्रेशन, हमारा गुस्सा, हमारा आक्रोश हमारे नीचे काम करने वालों पर निकालना, सोचना और आज का विषय कि क्या वे हमारे काम करने में हमारे सहायक हैं, हमारे मददगार हैं, हमारे साथी हैं, या वे हमारा गुस्सा, हमारा फ्रस्ट्रेशन ये निकालने के लिए हैं? क्या हम उन पर एहसान कर रहे हैं? हमारे बंधुआ मजदूर हैं? इन बातों को समझना आज के समाज में, आज के परिवेश में अति आवश्यक हो जाता है। शुरुआत करते हैं। अगर घरों में हम मैट्स रखते हैं, काम वाली बाइयां रखते हैं, या हमारी गाड़ी साफ करने के लिए जो सुबह एक व्यक्ति आता है हमारी गाड़ियों को साफ करता है, और जब हम दफ्तर के लिए, ऑफिस के लिए निकलते हैं, अपने रोजगार के लिए निकलते हैं, हमारी गाड़ी हमें साफ चक मिलती है। घरों में बर्तन वाली बाइयां आती हैं, झाड़ू पोछा करने वाली बाइयां आती हैं, क्या हम पहचान कर रहे हैं या वो हमारी मदद कर रहे हैं? हमारा उन पर गुस्सा निकाल देना, उन्हें अबे तुबे से या बदतमीजी से, बदसलूकी से बातचीत करना, व्यवहार करना, क्या ये हमारी सभ्यता है? सोच के देखिए आप लोग जरा एक बार। हमें अति विचारणीय सवाल है, प्रश्न है और सोचने का विषय भी हो जाता है कि क्या वो लोग इंसान नहीं है, उनका घर नहीं है, उनके जज्बात नहीं है, उनका परिवार नहीं है। अगर आपको मालिक ने ये रहमत बख्शी है कि आप किसी को अपने आप पर काम पर रख सकते हैं, तो ये आपका कर्म है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति आपके यहां काम कर रहा है, आपके यहां नौकरी पेशा है, तो ये आपका अधिकार नहीं बन जाता कि आप उसकी तौहीन करें, उसे बेइज्जत करें।
साहब, अगर कोई आपके साथ, आप जिस ऑफिस में कार्य कर रहे हो, आपका बॉस अगर आपके साथ में यही दुर्व्यवहार करता है, आप सोचिए आप अंदर से कैसा महसूस करते हैं कि चार लोगों के बीच में उसने आपको जेल कर दिया, डांट दिया, उल्टा सीधा कह दिया। आपका दिमाग आपका अस्थिर हो जाता है और आप दिन भर उसी विचार में रहते हैं। सोचिए वो बाई, वो काम वाला कितने घरों में जाता होगा, कितनी जगह काम करता होगा, और हर मालिक उससे यही व्यवहार करेगा तो सोचिए उस पर क्या बीतेगी। वो आपके मददगार हैं, ये उनकी मजबूरी नहीं कह सकते हैं आप। आप सोचिए वो घर घर काम करने के बाद में अपने परिवार को पाल रहे हैं, अपने घर की खुशियों के लिए वो आपके घरों में काम कर रहे हैं। क्या ये हमारा समाज है, संस्कार है कि हम हमारा फ्रस्ट्रेशन, हमारा गुस्सा, हमारे ऑफिस का जो भार है वो इन लोगों पर उतारें? गलती किसी और की होती है, गलती करता कोई और है और सहन करता हमारा मजदूर है, हमारे यहाँ काम करने वाला है। इसके साथ ही हर घर में, अधिकतम घरों में देखने में आता है, जो खाना हमारे यहाँ बच जाता है, बासी हो जाता है, जिसे हम खाने के लिए हमारे लिए उपयुक्त नहीं समझते हैं, वो खाना उन मेड्स को, उन भाइयों को या उन काम करने वालों को दे दिया जाता है। क्यों करते हैं हम ऐसा? क्या वो आपके घर पे खाना खाने, खाना मांगने आ रहा है? क्या उसने कहा कि दो रोटी मुझे दीजिए, मुझे केक दीजिए, मुझे मिठाई दीजिए? वो काम करके अपने घर का पालन पोषण और वो सब कुछ खरीद सकता है। उसने चाहत नहीं करी आपसे क्या अपना बसा हुआ बासी खाना जिसमें दुर्गंध भी आ सकती है, जो आप खुद के लिए स्वीकार नहीं कर सकते हैं, किसी गरीब को कैसे दे सकते हैं? इन विचारधाराओं को हमें बदलना होगा कि आज वो लोग भी इंसान हैं, उनके भी जज्बात हैं, उनके भी अरमान हैं। आप किसी को अच्छा नहीं दे सकते हैं तो कम से कम साहब गलत और बुरा भी मत दीजिए। वो आपके परिवार का एक हिस्सा है, वो आपको सुविधाएं दे रहे हैं, आपके कार्य करने में सहूलियत प्रदान कर रहे हैं, वो आपके मददगार हैं, नहीं कि आपके बंधुआ मजदूर हैं। हमारे अगर पत्नी से झगड़ा होता है, शिकार हमारा मजदूर होता है। पत्नी का पति से झगड़ा होता है, बच्चों से झगड़ा होता है, या घर में किसी बुजुर्ग से विवाद होता है, तो शिकार घर का मजदूर या मैड होती है। क्या इसी के लिए उन्हें आप तनख्वाह दे रहे हैं? उनके जज्बात को समझिए। अगर वो कुछ कहती है कि आज मेरे घर में बच्चे की तबीयत खराब थी, मैं नहीं आ पा रही हूं, या कोई वजह है मैं नहीं आ पा रही हूं, हमेशा हर मालिक यही समझता है कि आपका नौकर आपसे झूठ कह रहा है।
साहब, पैसे की गर्मी को साइड में रख करके दो पल सुकून से सोचिए, क्या वो गरीब है, मजदूर है, आपके नौकरी कर रहा है, क्या सिर्फ इसलिए झूठा है वो? उसके अपने अरमान नहीं है, उसके अपनी खुशियां नहीं है, उसके अपने जज्बात नहीं है, उसका परिवार नहीं है, बच्चे सिर्फ आपके हैं, क्या उसके बच्चे नहीं हैं? साहब, मजदूर को मजदूर मत समझिए, अपना साथी, अपना मददगार समझिए। जो चीज आपको स्वीकार्य नहीं है उन्हें भी देने का प्रयास मत कीजिए। आप खुशियां बांटिए, वो खुशियां आपको दे रहे हैं, आपके कार्य में मददगार हो रहे हैं। इस भावनाओं के साथ में उन्हें अपनाइए, खुशियां बांटिए और खुशियां लीजिए। मेरा इस वीडियो के माध्यम से यही सब लोगों से निवेदन है, जो भी भाइयां आपके यहाँ या कर्मचारी ऑफिस में काम करने आते हैं, उनसे व्यवहार में मधुरता, सामंजस्यता और मित्रता का भाव उत्पन्न कीजिए। दूरी तय करना, एक दूरी रखना आवश्यक है, लेकिन इतनी दूरी मत बनाइए साहब कि जुबान में कड़वाहट पैदा हो। आपको लगता है मेरा विषय अति उत्तम है और श्रेष्ठ है, तो मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि ऐसे और विषय हों जो कि समाज में आगे पहुंचाने चाहिए, मुझे सजेशन दें, सुझाव दें, कमेंट करें और जितना अधिक हो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वंदे मातरम, अम्बे मात की जय हो, हिंदू संस्कृति की जय हो।